अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं सुपर डिलीशियस chocolate cake ki resepi. ये देखिए, लग रहा है ना एकदम बेकरी जैसा सॉफ्ट स्पॉन्जी। आज हम इसे बनाएंगे बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स है, वो भी बिना ओवन के। आप देख सकते हैं, भला कहेगा कोई कि ये बिना ओवन के बना हुआ है, एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी। हम चूल्हे पर चढ़ा देंगे एक बड़ा सा पतीला, इसमें ऐड करेंगे नमक और इसके अंदर रख देंगे एक जाली स्टैंड। आपके पास जाली स्टैंड ना हो तो आप कोई कटोरी रख दें और इसे कवर करके 10-15 मिनट फ्री हीट होने देंगे। यहाँ हम लेते हैं एक एल्युमिनियम का बर्तन, इसे घी या बटर से ग्रीस कर लेंगे और इस पर आटा या फिर मैदा से इसे डस्ट कर लेंगे। यहाँ मैंने लिए हैं चॉकलेट बिस्किट, आप इनकी जगह कोई भी ले सकते हैं। मैंने दो तरीके के बिस्किट्स का यूज़ किया है, आप चाहें तो एक ही तरीके का, अलग अलग तरीके के biskits लेने से इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अब हम इसे पीस कर इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, biskits को पीस कर मैंने एक फ़ाइन पाउडर तैयार कर लिया है। इसमें मैंने रूम टेम्परेचर घी ऐड किया है, आप चाहें तो बटर ऐड करें। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब घी अच्छे से मिक्स हो जाए तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करेंगे। थोड़ा दूध हम एक साथ नहीं डालेंगे, इसे धीरे धीरे मिक्स करेंगे, अदरवाइज इसमें लम्स पड़ जाएंगे और बैटर भी पतला हो सकता है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए, एक स्मूथ सा बैटर रेडी है। अब हम इसमें एक पैकेट इनो ऐड करेंगे और इनो के ऊपर ही थोड़ा सा दूध ऐड कर देंगे ताकि इनो एक्टिवेट हो जाए।
आप कोई भी इनो ले लें, ग्रीन वाला, रेड वाला। इनो ऐड करने के बाद हमें इसे फटाफट मिक्स करना है, ज़्यादा देर हवा के कांटेक्ट में नहीं रखना है। अब हम इसे ग्रीस किए हुए पैन में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे हम थोड़ा सा डैप कर देंगे ताकि इसमें जो एयर बबल्स हैं वो निकल जाएं और ये अच्छे से सेट हो जाए। अब हम इसे प्री हीटेड ओवन, मेरा मतलब है पतीले में रख देंगे। बहुत ही केयरफुली करें, याद रहे पतीला बहुत ज़्यादा गर्म है। और इसे ढक कर बेक होने देंगे। 10 मिनट के बाद हम इसे एक बार चेक करके देख लेते हैं। ये देखिए हमारा केक अब फूलने लगा है। 25 से 30 मिनट में केक बेक होकर रेडी हो जाएगा। अगर आपका बैटर थोड़ा सा ज़्यादा है तो 5-10 मिनट और लग सकते हैं। ये देखिए हमारा केक ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसे टूथपिक की हेल्प से चेक करके देख लेते हैं। ये देखिए एकदम क्लीन आ रहा है। It means हमारा केक एकदम परफेक्ट बन के रेडी हो चुका है। इसे 8-10 मिनट ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसके ऊपर एक प्लेट रख के और इसे पलट देंगे। वाह, आप देख सकते हैं कितना स्पंजी है, कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। केक बनाया है तो इसका थोड़ा सा डेकोरेशन करना तो बनता है। सो चलिए अब हम फटाफट चॉकलेट सिरप बनाकर रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने ली है डेयरी मिल्क चॉकलेट। एक पैन में मैंने 1 कटोरी दूध लिया है और इसमें आधी कटोरी चीनी ऐड की और इसे चीनी मेल्ट होने तक बॉयल कर लेते हैं। चूल्हा बंद करके हम इसमें चॉकलेट ऐड करके और मिक्स कर लेते हैं। इस पॉइंट पर चूल्हा ऑफ करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ चॉकलेट जलने लगेगी। इसे हम थोड़ी देर कंटिन्यू चलाते हुए पका लेंगे। यहाँ पर हम फ्लेम थोड़ा सा स्लो ही रखेंगे। परफेक्ट, अब हमारा चॉकलेट सिरप बन के रेडी हो चुका है। अब आप इसे जैसे चाहें वैसे डेकोरेट करें। आप जैसे चाहें वैसे इसे डेकोरेट करें।
यहाँ मेरे पास कुछ चीज़ें हैं, हम इनसे डेकोरेट कर लेंगे। आप जैसे चाहें वैसे इसे डेकोरेट करें, जिस भी चीज़ से चाहें। अगर आपके पास चेरीज़ हों तो आप उनसे डेकोरेट करें, या फिर आप इस पर ग्रेटेड चॉकलेट भी डाल सकते हैं। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।